dear student आज अपने objective of IPR पे बात करते हैं objective क्या है तो objective उस से पहले अपने पढ़रे थे intellectual property क्या है intellectual property right क्या है ठीक है उनकी subdivision क्या है उसके लवा types of property क्या थी उसमें थी tangible property कोण सी है tangible के अंदर जो दिखाई देती है जैसे मकान है दुकान है ठीक है इमारत है जेवर है रोकड है तो यह क्या है tangible के अंदर इंटेंजिबल में बताई थी आपको जो इंद्रियों जो आंखों से दिखाई नह दे जो brain से सरजित की जाती है ठीक है तो वो क्या है इंटेंजिबल के अंदर आती है जैसे innovators है आविश्कार हो गया ठीक है कोई poem वगेरा है तो वो क्या है जिनको क्या करते है अपने महसूस के अंदर tangible, intangible दोनों बता दिया आपको उसके अलावा अपने पड़ा था importance of IPR उसके अलावा IPR की परकरती क्या है वो भी बताई थी तो आज अपने पड़ते है objective of IPR objective क्या है IPR का intellectual property का उदेश्य क्या था तो इसमें पहला उदेश्य अपने जेसे बोधीक संपती के surgeon करता या creator की रूच्ची तथा इनके उस्षा है को बढ़ावा देना जो भी नई खोज करने वाला है creator है तो उनकी रूच्ची को क्या है बढ़ावा देना इंट्रेस्ट को जगाना थीक है उनकी रूच्ची को जगाना तथा उसको maintain बनाई रखना संतुलन में रखना उनको क्या है ये पहला उदेश्य था बोधीक संपती जो भी दिमाग की कोई भी संपती है उनको क्या है जो भी creator की रूच्ची तथा उनके उस्षा को बढ़ावा देना तथा उसको maintain बनाई रखना कोई भी रूच्ची है उनको क्या है maintain बनाई रखना कीरियेटर की नमबर एक उसके बाद में दूसरा उबजेक्टिव क्या है अपना सर्जन करता कीरियेटर की या कीरियेटर्स का मनोबल बढ़ाने के लिए नेतिक तथा नेतिक तथा आर्थिक लाग moral and economic profit पहुंचाना ठीक है क्या पहुंचाना moral and economic जो भी प्रोफिट है वो पहुंचाना किसके लिए सर्जन करता का मनोबल बढ़ाने के लिए नेतिक तथा आर्थिक लाग पहुंचाना दूसरा हो गया उसके बाद में तीसरा उदेश्य क्या है कीरियेटर की नई तकनीकी को बढ़ावा देना जो भी नई तकनीकी या नई खोज किया उनको क्या है बढ़ावा देना तथा अविश्कार कीरियों को प्रोफ साहन परदान करना जो भी अविश्कार किया है जो भी अविश्कार activity है जो भी गतिवित है उनको क्या है प्रोज साहन परदान करना उसके अलावा चोथा क्या है चोथा अपना है जनता को नई तक ने की जनता को नई तक ने की जैसे इंटरनेट के परियोग से होने वाले लाब को पहुंचाना ठीक है जो भी इंटरनेट से सुविधा जुड़ी है उनके लाब क्या है जनता तक या लोगों तक पहुंचाना यह अपना चोथा उब्जेक्टिव है उसके अलावा पांचवा देश तथा विदेश अपने देश या विदेश में foreign country सामाजिक तथा सामाजिक तथा और थिक विकास को बढ़ावा देना कौण कौण से है सामाजिक तथा economy development को क्या है बढ़ावा देना ये भी है एक उदेश ये है आई प्यार का उसके अलावा चटा देख देपने अनूसंदान के छेतर में किनके छेतर में अनूसंदान या research के छेतर में विशेश रूप से फारम थता पोदों से समन्धीत विशेश महतव निभाना जो भी research के अंदर जैसे कोई अपनी variety launch की है नई विराइटी निकाली गई है तो उनको क्या है wishes मेहतों में रखना ठीक है specific में उनके अलावा साथवा अपना objective क्या है नई तकनीक को उत्पन करने वाले जो भी नई तकनीक है नई technology है उनको क्या है create करने वाले ठीक है या generate करने वाले आई पी के स्वामी आई पी का मतलब है intellectual property का मालिक जो इस तकनीकी के उत्पादन के लिए अधिक धन तथा धन तथा संसादन लगाता है तथा तकनीकी का परियोग करके अपनी तकनीकी तथा दसा में सुदार करने वाले वेक्तियों के बीच गरना या नपरत की बावना को नई पनपन देना जो भी नई टेकनोलोजी की research करता है तो उसमें क्या है capital पुंजी धन खर्च होता है ठीक है धन खर्च होता है तो उनको क्या है profit देने के लिए क्या है उनके मन में कोई भी बावना एसी ना जो जैसे दो करोड लगा दिया दस करोड लगा दिया ठीक है कोई नई चीज खोज करने पे या नया अविस्कार करने पे तो उनको क्या है उनको जैसे patent है तो patent की है उदी बीस वर्स की होती है को क्या है profit दिया जाता है ना तो उनके मन्द में क्या है कोई नफरत की बावना ना प्यदा हो ठीक है ये इनका साथवा अब्जेक्टिव है आठवा अब्जेक्टिव है बोधिक संपदा कौन सी संपदा बोधिक intellectual property एदिकारों के दवारा विकासील देशों को के एसे कारियों सांसकर्ति कतनों को भी सरक्षन परदान हो सकता है जो अभी तक लिखित रूप में आए हो आए ने हो लिपी बंद ने हुए हो इसके दवारा संबंदी देश तदा वहां की संसकर्ति को क्या है प्रोफिट होगा जैसे भी जैसे अपने रास्तान की बात करें जैसे बाड मेर है जैसल मेर है विकानेर है वहां का कल्चर है या वहां के कोई सोंग बगेर है उनको क्या है आई प्यार के अंदर ले सकते हैं उनसे क्या है उनकी क्या है economy, आर्थी, condition, सुद्रेगी किसमें ये भी अपने IPR के अंदर ले सकते है ये भी एक क्या है objective है क्यों उनका कोई लीपी बंद नहीं हुए है जो लीपी बंद नहीं हुए है उनको अपने क्या है IPR के अंदर ले सकते है कोई भी song है कोई culture है कोई नातक है ठीक है वो आपको बताए थे कोण कोण से सब बता दिये थे च्छाव बताए थे कोपीराइट के अंदर या पेटेंट तो वहां के कलतर वगेरा संस्कर्ती वगेरा कोपीराइट में आती है तो ये अपने objective थे कितने थे आठ objective बता दिये उसके बाद में आपको बताते हैं brief introduction to gate संस्शिप्त में या sort में gate का वीवरेंट या परीच्चे introduction तो gate का क्या है gate gate की full form है general agreement on tariff and trade ठीक है general agreement on tariff and trade ठीक है gate ये मत समझ लेना जो कमरा में लगए होते है जो room का होता है वो gate नहीं है ये ठीक है ये क्या है general agreement on tariff and trade हिंदी में बोलें तो उसको बोलते है पर सुलक एव व्यापार समाने समझोता ठीक है इंगलिस में हो गया जी का मतलब general agreement on tariff and trade gate की full form क्या है gate की full form आ सकती है एक नमबर के अंदर ठीक है gate की full form क्या है तो general agreement on tariff and trade ठीक है याद कर लेना इनको अच्छी तरह से उसके आगे gate की स्तापना कब हुई थी gate की स्तापना या established gate की स्तापना कब हुई थी ये हुई थी एक जन्नवरी कब है एक जन्नवरी 1948 में एक जन्नवरी 1948 gate की स्तापना gate की full form क्या है general agreement tariff and trade क्या है general agreement tariff and trade तो gate का अपने बात करें तो मुख्या ले या headquarter कहा है इनका मुख्या ले है जिनेवा शिवजर लेंड कहां पर है जिनेवा शिवजर लेंड के अंदर उसके अलावा अपने gate के अंदर discuss करें तो gate अंतराष्ट या बाजार के नियम बनाने एव नियम बनाने एव इस परकार के व्यापार में आने वाली समस्याओं का क्या करता है हल डूंडता है ठीक है हल करने के लिए आवसक वातावरण बनाने में मदद करता है यह समझोता सदस्य राष्टों में व्यापार समन्दी जगडों का जो भी कोई dispute होता है उनको क्या है निप्टाता है क्या करता है उनको निप्टारा करके अंतराष्टिय कोर्ट कौन सी कोर्ट इंटरनेशनल कोर्ट का भी कार्या करता है gate क्या करता है कोई भी dispute, ठीक है, कोई भी विवाद होता है, उनको क्या है, निप्टारा करता है, international court का क्या है, international court का कारिय करता है, gate है जो, अब gate के इंदर क्या-क्या है वो बताता हूँ, बारत देश gate का सदेश है, इनकी स्तापना करने वाले 23 देशों में से एक है, gate का जब स्तापना की ग टोटल 23 देश थे, गेट की स्तापना हुई थी तब, उसके बाद में गेट को 23 देशों ने फोलो किया, फोलो का मतनव है अपनाया कितने देशों ने? 23 देशों ने, कब अपनाया था? 30 अक्तूंबर 1947 को अपनाया था, लेकिन इनका परभाव, इनका परभाव को पड़ा था, एक जनवरी 1948 परभाव, इनकी स्तापना हुई थी, एक जनवरी 1948 को तब इनका क्या है, परभाव पड़ा था, लेकिन लोगों ने क्या, 30 अक्तूंबर 1947 को इनको अपनाया था, 23 देशो साथ बात करें तो 1950 में क्या हुआ सन 1950 में मन मना लिया किस ने मन मना लिया अमरीका ने USA ने कि गेट को रिजेक्ट करना है क्या करना है गेट को रिजेक्ट करना है reject करना है और gate के साथ नहीं मिलना है अमरिका ने USA ने बोला भी gate को अपने 1950 में उन्होंने क्या मन मनाया था भी अपने gate को reject करना है gate के साथ अपने को नहीं मिलना कब का सन 1950 की बात है उसके बाद में USA को आइडिया पसंद नहीं था अमरिका को क्या है gate जो भी कारिया करता था उनका क्या है gate जो भी काम करता उनको पसंद नहीं था USA को ठीक है उनके बाद क्या है gate में मराकस के समय एक मराकस संदी होई थी ठीक है मराकस के समय 123 देशों ने भाग लिया जो मराकस के अंदर जो संदी हुई उनमें क्या है 123 देशों ने भाग लिया 123 देशों ने भाग लिया 14 अप्रेल 1994 में कब 14 अप्रेल 1994 में में उर्गवे राउंड उर्गवे राउंड हिंदी में बोले तो उर्गवे चकर एग्रिमेंट में जो उर्गवे राउंड हुआ था उनमें क्या 123 देशों ने भाग लिया एग्रिमेंट में जिन में कर्सी वस्तर उद्योग आईप्यार व्यापार शेवाओं आधी विशे समली थे उनके बाद क्या है इनमें क्या हुआ था कर्सी समंदीत परस्ताव एग्री कल्चर रिलेटे की समाप्ती जो भी एग्री कल्चर पर सेड़ी मिलते है उनकी क्या कर दिया समाप्त कर दिया ठीक है उसके बाद में प्रोडेक्ट के प्रोडेक्शन के लिए प्रोडेक्ट के उत्पाद के उत्पादन के लिए किसके लिए उत्पाद के उत्पादन के लिए प्रोडेक्श बोलते हैं अपने non product input specific subsidy कौन सी non product input specific subsidy वो किस में है non product input कौन कौन से रखेते हैं उनमें रखा था एक तो seed को एक रखा था fertilizer को एक रखा था irrigation को पर कुल उत्पाद मुल्य पर 10% से 10% से क्या है सबसीडी अधिक नहीं होने जाइए जो भी मुल्य है उनमें कितने हैं 10% ही कम किया जा सकता है ये किन में है non product input specific subsidies में था seed fertilizer irrigation पर कुल उत्पाद मुल्य पर 10% की क्या थी अधिक इस से अधिक जूट नहीं होने चाहिए ये था 1986 से लेके 1988 ये डंकल प्रस्ताव था कौन सा प्रस्ताव डंकल प्रस्ताव उनके बाद में अपने गेट में आके बात और करते हैं दूसरा था product specific subsidy wishes उत्पाद के उत्पादन समंदीद ठीक है वो तो seed fertilizer वो तो क्या है non product में रखा था उसके बाद में जैसे patent system ये क्या था ये है product specific subsidy पेटेंट वड़ा उनके बाद में दूसरा बात करें तो व्यापार समंदीद बोधिक संपदा अधिकार ठीक है इनकी full form आ सकती है व्यापार समंदीद बोधिक संपदा अधिकार TRIPS उसकी full form क्या है trade related intellectual property right इन में क्या है व्यापार समंदीद बोधिक संपदा अधिकार में क्या क्या आ गे थे copyright आ गया trademark आ गया patent आ गया या trade secret trade secret को बोलते है trade रहसे है जिनको क्या है गोपनिय रखा जाता है जैसे आपको बताया था कोई innovators है अविश्कार है या कोई cook formula है उनमें trade race है इनके अलावा industrial design जो भी ओद्योगिक design है ये क्या है व्यापार समीद ट्रिप्स में रखा गया था उसके बाद में trade related क्या है trade related investment measure TRIMS क्या है व्यापार से समधित वी नियोजन उपाए ठीक है तो इन में क्या है निरियात वर्दी करने और देश में लगू एव रोजगार उद्योगों को सरक्षन परदान करने के लिए व्यापार से समधित वी नियोजन उपाए के अंडर निरियात वर्दी करने जो भी है बार भेजने के लिए क्या करना है देश में लगू एव रोजगार उद्योगों को सरक्षन परदान करने के लिए विदेशी पुन्जी का जो भी बार की पुन्जी को क्या है कंट्रोल करना था नमबर च्यार व्यापार सेवाओं से सम्मधी साधारण समझोता जनरल एग्रिमेंट उन टेरिप इन सर्वीस ठीक है इसमें सेवा छेतर में सर्वीस छेतर में क्या है सर्वीस एरिया में वीतिय सेवाओं था देशी वे विदेशी बेंग जो अपने लोकल के या होरेन के बेंग है को क्या है वानी जी अधार पर कार्य करने की पूरण आजादी का अनमोधन करना है ठीक है उसके बाद में अपने चलते हैं गेट का काम क्या है गेट के पर चर्चा चल रही है तो गेट का काम सिर्फ गुड्स बोलते हैं वस्तु को गुड्स वस्तु पर सीमा कर लगाना था जो भी वस्तु है उन पे क्या है टेक्स लगाना था सीमा कर ठीक है जो भी सीमा का टेक्स लगता है जो भी अंदर आता है वो कोई भी वस्तु है तो उन पे जो सीमा टेक्स लगाया जाता है न वो कर लगाना था, लेकिन agriculture and textile, गेट ने क्या है, जो agriculture and textile है, उनको क्या किया था, जो बहुत बड़ा होता है, ठीक है, उद्योग है, जो agriculture and textile को क्या है, बार रख दिया था, ठीक है, अंदर नहीं लिया था, उस, उसको इन्होंने बार कर दिया, भे इन्होंने क्या है, सिरिप पर सिमा टेक्स लगाना चलू किया था गेट ने और एगरी कल्चर एंटेक्स टाइल को क्या है कि इनों ने सामील ही नहीं किया था तो उसके बाद में गेट एक agreement था, गेट क्या है, एक agreement समझोता है, यह और अरगनाइजेशन नहीं था, और अरगनाइजेशन का मतलब है संग्ठन नहीं था, जैसे आगे बात करें तो गेट में पार्टी स्पेटिंग देश थे, इन्होंने member नहीं कहते हैं, उसे controlling parties कहते हैं, गेट में जो भी सद्द्शे थे ना, party स्पेटिंग देश जो भी party स्पेटिंग देश थे, जिन्होंने भाग लिया, उनको क्या है, member नहीं कहते हैं, उनको क्या बोलते हैं, contracting, क्या बोलते हैं, contracting parties कहते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं अपने, गेट के अंदर आठ ट्रेड राउंड हुए थे गेट के अंदर कितने ट्रेड राउंड हुए थे आठ ट्रेड राउंड हुए थे जिन में पेला जिनेवा में हुए था ठीक है वो कब हुआ था 1947 में हुआ था पहला राउंड हुआ था ना ट्रेड का व्यापार से समय दीद तो वो हुआ था 1947 के अंदर जिनेवा के अंदर गेट का पहला ट्रेड राउंड हुआ था जिनेवा के अंदर और दूसरा बात करें तो वो हुआ था फ्रांस के अंदर ठीक है तीसरा बात करें तो UK के अंदर ठीक है तीन तक important है उससे आगे नहीं उसके बाद में अगर बात करें साथ हुआ टोक्यो में हुआ था उनके को याद करना जुरूर ही है उर्ग वे round agreement हुआ था ये इस लिए कि gate का काम खतम हो चुका है WTO की जुरूरत है उर्ग वे round है ना ये important है ये जुरूर आता है paper के अंदर उर्ग वे round agreement ठीक है तो ये क्यों हुआ था कि gate को क्या है replace करना है gate अपने लिए क्या है काम का नहीं है इनमे 23 देशों नहीं भाग लिया था ठीक है उसके बाद में मराकस में एक संदी हुई थी उनमें क्या है gate के बारे में चर्चा हुई इन पे क्या है कि ये तो सिमा कर लगाता है agriculture and textile है जो बड़ा हुद्योग है उनको क्या इन्होंने बार रख दिया ठीक है इनमें सामिली नहीं किया तो इनके बाद में उनमें मराकस में संदी हुई थी तो उनमें यही बात हुई थी उनके बाद क्या है उर्गवे राउंड उर्गवे राउंड है ना ये चला था 1906 से लेके 1904 में तक ये date important है उर्गवे राउंड है ना ये important है ये याद कर ले ना ये paper में 100% आती है ये कब से कब तक है 1906 से लेके 1904 में ठीक है शित्यासी मन्त चली थी उर्गवे राउंड उसके बाद में अपने बात करें तो gate को तो क्या है replace कर दिया आठ ही राउंड हुए थे आठ राउंड है आठ मा कोण सा था उर्गवे राउंड था वो कितने महिने चला था सित्यासी महिने चला था कब से कब ये देखो 1906 से लेके 1904 में ये याद रगणा उसके बाद में WTO 200 व्यापार संग्ठन क्या है? 200 व्यापार संग्ठन World Trade Organization ठीक है? उसके बाद में ये तह इनकी World Trade Organization इनकी है फुल पोरम उनके बाद इनकी स्तापना की बात करें तो WTO की स्तापना कब हुई थी? जो मराकस के अंदर संधी हुई थी? कब हुई थी? 1904 में तो उनके बाद इनकी क्या है? स्तापना की गई थी? तो वो ही थी एक जनवरी उन्नी सो पिचाण में में इनकी क्या है स्तापना की गई डव्लू टी होगी उसके इसमें मराकस एग्रिमेंट हुआ था तो वहां पे एक संदी हुई थी उन में क्या है मराकस एग्रिमेंट मराकस एग्रिमेंट हुआ था इसमें 123 देश आपको पहले ही बताती है था शिर्फ टोटल 23 देश थो थे गेट के अंदर ठीक है उनको बोलते है contracting parties बोलते हैं उनको सद्देश्य नहीं बोलते है गेट वाले को इन में क्या 123 देश नहीं बाग लिया था ये लिया था 15 अप्रेल 1904 में कब लिया था 15 अप्रेल 1904 में इसमें गेट को क्या कर दिया था रिप्लेस कर दिया था गेट को क्या कर दिया रिप्लेस खतम कर दिया था जिसकी जगह क्या लाए थे WTO को लाए thế ठीक है किन को लाए thế World Trade Organization को लाए thế WTO के पास क्या है कोई काम करता है तो उनकी क्या Authority है ठीक है Authority है تता GATE के पास क्या थी Authority नहीं थी कोई निर्ने लेने के लिए क्या है उनका कोई decision नहीं था क्योंने में 23 डेस थे और उसके बाद में अगर बात करें तो gate क्या है एक organization नहीं था gate क्या है एक organization नहीं था बलकि एक simple agreement था gate सिर्फ agreement है समझोता था लेकिन WTO क्या है एक organization है संग्टन है WTO का उदेशय World Trade Organization का जो उदेशय क्या है purpose क्या था अंतराष्टिय व्यापार को बढ़ावा देना international trade को क्या है बढ़ाणा बढ़ावा देना उसके बाद अगर आपने बात करें इन पे क्या है कोई भी trade से सम्मझ दिक कोई dispute विवाद चलता है उनके लिए क्या है इन्होंने meeting fix करी थी जैसे WTO की पहली ministerial conference WTO की पहली ministerial conference कावी थी वो होई थी Singapore में Singapore में उन्नी सो च्याणमे में होई थी यह दो वर्सों में एक बार होती है कितने साल के अंदर जो भी WTO की ministerial conference है वो दो साल से एक बार होती है तो starting में कब होई थी उन्नी सो च्याणमे में होई थी पहली ministerial conference अगर एकजाम में पुछ हैंगे तो WTO की पहली conference का होई थी सिंगापूर में होई थी और कब होई थी तो सन उन्नी सो च्याणमे में होई थी यह कितने सालों से कितने वर्सों से होती है तो दो वर्सों में एक बार होती है तीन की उसन मनगे कौन सा WTO के पहली ministerial conference सिंगापूर में उनके बाद में कब होई थी उन्नी सो च्याणमे में और कितने वर्सों में कितनी बार होती है तो यह दो वर्सों में एक बार होती है उनके बाद अपने बात करें तो the fundamental of principle of WTO भई WTO के सिधान्त क्या थे तो सिधान्त अपने पहले बात करें तो reciprocity पहला सिधान्त उनको बोलते हैं पारस प्रीक क्या बोलते हैं पारस प्रीक इसमें दोनों देश मिलकर एक दूसरे के लिए क्या करते हैं trade barrier जो भी है कर लगता है उनको क्या करते हैं कम करते हैं trade barrier को क्या करते हैं कम करते हैं एक्जम्पल की बात करें तो अगर चाइना से कोई आयात बारत में हो रहा है ठीक है चाइना से अगर कोई आयात बारत में हो रहा है तो टेरिफ बेरियर जो सीमा कर लगता है तो वो सीमा कर क्या कर रहा है कम करेगा तो उसको भी टेरिफ बेरियर कम करने होंगे अगर बारत कम कर रहा है ना तो चाइना को भी क्या है सिमा जो कर है वो क्या है टेरिप बेरियर है उनको भी कम करना पड़ेगा ये क्या है रेशी प्रोशीटी के अंदर था पारिस प्रिक समन थे इनमें इनमें दोनों देश मिलकर एक दूसरे के लिए क्या है trade barrier को कम करते है एक्जामपल दे दी आपको अगर चाइना से कोई चीज मंगाई है गुड्स मंगाई है वस्तु मंगाई है भारत ने अगर चाइना से कोई आयात भारत में हो रहा है तो cherry barrier कम करेगा कोन करेगा भारत करेगा तो उसको भी उसको मतलब है चाइना को भी क्या है टेरी बेरियर कम करने होंगे यह नहीं है भी सीमा कर वो बढ़ा देगा उसके बाद में है most फेवरेड नेशन ठीक है M.A.P.N. क्या है most फेवरेड नेशन के अंदर क्या हुआ था अगर बारत ने पाकिस्तान से अगर बारत ने पाकिस्तान से गुड्स पर वादा किया मतलब कोई वस्तू पर वादा किया कि मैं 25% 25% मेक्सिमम क्या है सीमा सुलक ले रहा है या सीमा सुलक लगाऊंगा तो बाकी देश से भी क्या है सीमा सुलक इतना ही लेना पड़ेगा यह नहीं है भी पाकिस्तान को चूट देदेगा ठीक है चाइना को क्या है जादा लगाएगा एसा कोई सिस्टम नहीं है इसमें क्या है most favorite nation अगर भारत ने अगर अपने बात करें USA से goods पर वादा किया भी 25% में क्या है सीमा सुलक लगाऊँगा कौन साइज देश लेलो यहाँ पर शीमा टेक्स है ले रहा हो तो बाकी देश से भी क्या है उतना ही लेना होगा ठीक है भी मैं 25% लगाऊँगा मेक्सीमम यह आगे most favorite nation के अंदर दो सिदान्त तीसरा सिदान्त की बात करें तो national treatment national treatment के अंदर क्या होता है WTO के सिदान्त में अगर किसी वस्तु को क्या करते है अगर किसी वस्तु को import या आयात करते है किस काम के लिए domestic market में किस में domestic market में गरेलू बाजार में तो उसमें क्या है example देतो अगर अगर कोई foreign goods है विदेशी वस्तु है foreign goods की बात करें जैसे apple phone bar का है कहां का है apple phone bar का है और बार्द का micromix phone है तो दोनों को एक समा रखेगा यह नहीं कि micromix को subsidy दे ठीक है इंडिया यह नहीं कहेगा भी micromix अपना है इनको क्या अपने 30% की subsidy दे देंगे इनको सस्ता कर देंगे एसा नहीं होता इसमें क्या है national treatment के अंदर यह बात होती है भी दोनों को एक समा रखेगा apple हो ची micromix हो ची samsung हो ची कौण साइफोन हो उसके बाद अपने आगे चलते है WTO की WTO की December 2017 December 2017 Ministerial Conference कौण सी Conference Ministerial Conference कहा होई थी यह होई थी Argentina देश में होई थी यह बता दिया भी Conference होती है कोई भी trade से समद्धी कोई भी dispute है विवाद चलता है तो इन में क्या है इन में क्या है हल किया जाता है उनका कोई भी देश में कोई विवाद चल रहा है या तो उनको क्या है विवाद का निप्टारा किया जाता है trade से समद्धी इन meeting में यही बात होती है उनके बाद में अपने वर्तमान में बात करें तो WTO की बार भी Ministryal Conference का ही थी नोर सुल्तान कजाकिस्तान का ही थी ये हुई थी नोर सुल्तान कजाकिस्तान में ठीक है कजाकिस्तान में होई थी ये ये हुई थी 30 अक्तुम्बर 2019 को उनके बाद अगर बात करें वर्तमान में WTO के 164 देश इनके सदसे है WTO के कितने देश सदसे है वर्तमान में 164 देश है टीक हасть स्टार्टिंग में कितने थे 123 देश थे Maracas Agreement हुआ था ना उसमें यह अपने 164 देश कोन से था 29 जुलाई 2016 को अप गानिस्तान इसका 164 वा सदिश्या मना था किन का WTO गा इसके इलावा अगर अपने फंक्षन की बात करें तो फंक्षन आपको पिछले साल करवाए थे आपके WTO लगा था तो वो भी आप पड़ लेना ठीक आपको क्या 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 करवा दिया तो एक तो करवा दिया intellectual property right क्या है intellectual property क्या है इनके importance क्या है ठीक है और intellectual property के उप विवाग जैसे subdivision कौण कौण से है और इनके अलावा objective करवा दिये ठीक है WTO करवा दिया gate करवा दिया ठीक है तो इनको ध्यान से पड़ लेना आगे नेया टोपी को next class मिलेंगे धन्यवाब